हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो हमने पार्ट नंबर चौदह पढ़ लिया, अब हम पार्ट नंबर पंद्रह में जो पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। अभी जो हम लोग टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप बीएससी सेकेंड ईयर का अनसॉल्व देखेंगे तो उसमें काफ़ी बार पूछा गया है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लास्ट में हम अनसॉल्व ज़रूर दिखाते हैं, तो अभी लास्ट में दिखाया जाएगा। तो हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं उसका पर्पज़ क्या होता है वो जान लेते हैं पहले। तो हम पढ़ेंगे Phylloclade पढ़ेंगे, cladode पढ़ेंगे एंड फाइलोड पढ़ेंगे। तो इसमें हम सब प्लांट्स जो होते हैं उनका मॉडिफिकेशन पढ़ते हैं, प्लांट्स कैसे मॉडिफाइड हो जाते हैं। तो ये ज़रूरत क्यों पड़ी मॉडिफिकेशन की? क्योंकि वा, वातावरण के अनुसार हर जीव अपने आप को ढा ढालता है। तो इसी तरह जैसे नागफनी आप लोगों ने देखी होगी, तो नागफनी में देखिए जो कांटे लगे होते हैं वो एक्चुअली एक लीफ होती है, मॉडिफिक मॉडिफिकेशन ऑफ लीफ है, वो कांटे मॉडिफिकेशन ऑफ लीफ है। और जो उसकी पत्तियाँ होती हैं वो मॉडिफाइड स्टेम है। तो इस तरीके से जैसे राजस्थान में आप जाइए तो वहाँ बहुत सारी नागफनी होती हैं, तो वहाँ पानी की कमी होती है, इसलिए ट्रांसपायरेशन का रेट कम हो, इसलिए जो लीफ होती हैं वो स्पाइन में चेंज हो जाती हैं। तो चलिए ज़्यादा डिस्कशन ना करते हुए हम अपने टॉपिक पर कंसंट्रेट करते हैं। तो हेडिंग डालिए Phylloclade, उस उसके नीचे लिखना है ब्रैकेट में मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम, यानी जो Phylloclade है ये स्टेम का मॉडिफिकेशन है। जब स्टेम मॉडिफाइड होकर लीफ में बदल जाता है तब उस लीफ को हम लोग Phylloclade कहते हैं। तो आप लोग हेडिंग डाल लिए होंगे। अब लिखेंगे the typical flattened photosynthetic stem which act as leaf is known as phylloclade. The leaves of the phylloclade are small and scale like. In phylloclade node and internode are present. Example इसका रहेगा ओपुंशिया एंड कैजुरिना। तो देखिए इसमें क्या लिखा गया है, इसमें लिखा गया the typical flattened photosynthetic stem, यानी जो एकदम स्टेम होता है, चपटा स्टेम होता है, जो फोटोसिंथेसिस की क्रिया को करता है, which act as leaf, वो लीफ की तरह कार्य करने लगता है। यानी जो अभी हमने पहले बताया था कि स्टेम मॉडिफाई हो जाता है लीफ में, उसी लीफ को हम लोग Phylloclade कहते हैं, is known as phylloclade. Simple है। और जो ये लीफ होगी वो फोटोसिंथेसिस की क्रिया वो करने लगेगी। फिर है the leaf of the phylloclade are small and scale like, यानी जो Phylloclade की लीव्स होती हैं, जो Phylloclade होता है कह सकते हैं, वो स्मॉल होता है यानी छोटा होता है, and scale like, scale like का मतलब ये है कि जैसे आप लोगों ने गुआवा का प्लांट देखा होगा तो उसमें देखिए इस जो स्टेम होती है, स्टेम में एक पपड़ी जैसे निकलती है, स्केल एकदम मतलब पतली लेयर, उसकी लीफ एकदम पतली होती है। उसके बाद लिखा गया है in phylloclade node and internode are present, यानी Phylloclade में नोड और इंटरनोड दोनों होता है। तो अगर आपको नोड और इंटरनोड के बारे में नहीं पता होगा तो आगे आप लोग अभी देख लीजिएगा, उसमें फिगर में दिखाया गया है। और ये किस में पाया जाता है, ओपुंशिया और कैजुरिना में इस तरह का मॉडिफिकेशन देखने को मिलता है। तो चलिए इसका देख लेते हैं फिगर। इसको अगर जैसे मान लीजिए आपको पेपर में लिखने के लिए आ गया Phylloclade क्या है, तो आप लोग ये डेफिनेशन लिखेंगे और ये फिगर बना देंगे, बस। बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, इजी ही है। तो देखिए इसमें फिगर में क्या दिया गया है, ओपुंशिया में भी होता है, कैक्टस में भी होता है, यानी नागफनी में भी इस तरह का मॉडिफिकेशन पाया जाता है। तो देखिए ओपुंशिया में इंटरनोड है, ये जो दिख रही है वो लीफ है और उसमें स्पाइन भी लगे हुए हैं लीफ पर, तो लीफ स्पाइन उसको कहेंगे, और बीच में नोड है। तो यही फिगर बना देना है और फ्लावर है, बस इतने से आपका काम चल जाएगा। और जैसे एक नंबर में आ गया तो आप चाहे डेफिनेशन भी लिख सकते हैं। अगर पाँच नंबर में अभी आगे पूछा गया है, पाँच नंबर में क्वेश्चन आया है बीएससी सेकेंड ईयर में, तो आप अभी आगे देखेंगे। तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं cladode क्या होता है। तो हेडिंग डालिए cladode. तो इसमें क्या लिखा गया है, ब्रैकेट में इसमें लिखा गया है मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम। cladode भी स्टेम का ही मॉडिफिकेशन है। अभी हमने पढ़ा Phylloclade, वो भी स्टेम का ही मॉडिफिकेशन था। तो इसमें लिखा गया है a cladode is a stem which is modified into leaf for photosynthesis and leaf is modified into spine. फिर फुल स्टॉप लगाना है और लिखना है in cladode branch has limited growth and it has single internode. इसका एग्जाम्पल है रस्कस और एस्पेरेगस, अलग-अलग प्लांट हैं। तो देखिए इसमें ये कहा जा रहा है कि cladode एक स्टेम है जो लीफ में मॉडिफाइड हो जाता है फोटोसिंथेसिस करने के लिए।
And leaf is modified into spine. और जो लीफ होती है जो एक्चुअली में फोटोसिंथेसिस करती है वो स्पाइन में चेंज हो जाती है। In cladode branch has limited growth and it has single internode. और इसमें ये कहा जा रहा है कि cladode में जो ब्रांचेज होती हैं उनकी ग्रोथ लिमिटेड होती है, वो एक लिमिट तक ही ग्रोथ कर पाती हैं, उसके बाद ये ग्रोथ नहीं करती हैं। और इनके पास नोड नहीं होता है, और अगर होता है इंटरनोड होता है लेकिन सिर्फ सिंगल इंटरनोड होता है। इसका एग्जाम्पल तो आपने देखा ही है। तो अब इसका देखिए फिगर कैसे बनेगा वो देख लेते हैं। तो ये फिगर में आप लोग देख रहे हैं, इसमें जो लीफ थी वो रिड्यूस हो जा, हो जा रही थी, रिड्यूसिंग लीफ, और ये स्पाइन में चेंज हो रही थी। और जो स्टेम मॉडिफाइड इनटू लीफ, जो स्टेम था वो लीफ में कन्वर्ट हो गया, यानी मॉडिफाई हो गया लीफ में, और स्टेम अभी जो है वो भी लीफ में ही कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपने ये फिगर देख लिया। अब हम लोग पढ़ेंगे phyllode क्या होता है। और ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो cladode है वो phyllode का ही एक टाइप है, क्योंकि देखिए दोनों में स्टेम का ही मॉडिफिकेशन हो रहा है और ये एकदम मतलब सिमिलर होता है, इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है। तो आप लोग ये डेफिनेशन याद कर लेंगे, शायद क्लियर हो जाए आप लोगों को। तो चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे phyllode क्या होता है। तो हेडिंग डालिए phyllode, और इसमें ब्रैकेट में लिखना है modification of petiole into leaf. इसमें क्या होता है कि जो पेटियोल होता है वो लीफ में मॉडिफाई हो जाता है। तो आप लोग जानते होंगे पेटियोल क्या है, लेकिन बता दे रहे हैं। देखिए जैसे लीफ होती है, जो लीफ होती है वो स्टेम से जिस चीज़ से, जिस चीज़ के द्वारा जुड़ी होती है उसे हम लोग कहते हैं पेटियोल। तो अभी आप लोग पीछे देखेंगे उसमें फिगर में भी दिखाया गया है पेटियोल क्या है। तो आप लोग हेडिंग डाल लिए होंगे, अब लिखेंगे in some plant the petiole become flattened and leaf like and perform the function of photosynthesis. These petiole are known as phyllode और क्लेडोफिल। इसका एग्जाम्पल है अकेशिया, पर्किनसोनिया एटसेट्रा। तो देखिए इसमें ये कहा जा रहा है कि कुछ ऐसे प्लांट होते हैं, इन सम प्लांट, कुछ प्लांट्स में petiole become flattened and leaf like, जो पेटियोल होता है वो चपटा हो जाता है और लीफ की जैसे संरचना बना लेता है, यानी लीफ के जैसे बन जाता है and perform the function of photosynthesis. और यही जो पेटियोल होता है, वो जब लीफ में कन्वर्ट हो जाता है तो फोटोसिंथेसिस की क्रिया को वो करने लगता है। Perform the function of photosynthesis, यानी फोटोसिंथेसिस की क्रिया को करने लगता है। क्योंकि आप लोगों को पता होगा लीफ ही फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया को कंप्लीट करती है। तो जब पेटियोल लीफ में कन्वर्ट हो जाएगा तो वही फोटोसिंथेसिस की क्रिया को करेगा। फिर लिखा गया है these petiole are known as phyllode and cladophyll. तो इसी पेटियोल को हम लोग कहते हैं phyllode या क्लैडोफिल। इसका एग्जाम्पल अकेशिया एंड परकिंसोनिया। तो इसका फिगर देख लेते हैं कैसे है। तो देखिए इसमें फिगर में लिखा गया ऑस्ट्रेलियन अकेशिया, इस चीज़ का फिगर है और एग्जाम्पल था यह phylloclade का। तो इस पे स्टेम है, देखिए पेटियोल जो था modified into leaf, petiole leaf में मॉडिफाई हो गया है और जो लीफ है वो स्पाइन में कन्वर्ट हो गई हैं।
तो इस तरीके से हमने
phylloclade पढ़ा, cladode पढ़ा एंड phyllode पढ़ा। अब हम लोग जो थोड़ा बहुत टर्म्स आया था जो आप लोगों को शायद नहीं समझ में आ रहा होगा तो वो देख लेते हैं। तो इसमें एक टर्म आया था इंटरनोड, नोड और पेटियोल। तो इंटरनोड क्या होता है, जो आपने गन्ना देखा होगा तो गन्ने का जो बीच का पोर्शन होता है उसको कहते हैं इंटरनोड, और जो दो इंटरनोड के बीच का पार्टीशन होता है उसे हम लोग कहते हैं नोड। और अब पेटियोल की बात कर लेते हैं। तो पेटियोल क्या होता है कि आपकी लीफ होती है, लीफ के नीचे जो डंडी होती है उसे हम लोग कहते हैं पेटियोल। ये कंफर्म हो गया होगा। और एक इम्पॉर्टेंट बात और, आप लोगों को पता होगा फ्लावर, फ्लावर जो है वो मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम है, ये भी आप लोग जान लीजिए। और जो एंथर होता है वो मॉडिफिकेशन ऑफ लीफ होता है। ये दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें थी जो हमने आपको बताई। अब आप लोग ये देखेंगे कि जो बीएससी सेकेंड ईयर में क्वेश्चन आता है वो किस तरीके से आता है। देखिए बीएससी सेकेंड ईयर का अनसॉल्व है और बॉटनी का है, और ये सेक्शन बी का क्वेश्चन है। पूछा गया है कि write short note on following polyembryony and cladode phylloclades. तो ये पूछा गया है, तो हमने पॉलीएम्ब्रियोनी पढ़ा दी है तो वहाँ से आप लिख सकते हैं। और देखिए इसमें जो cladode पूछा गया जो अभी हमने पढ़ाया और phylloclade, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको पढ़ लीजिएगा। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। And thank you so much for watching my video. और नेक्स्ट वीडियो जल्द ही अपलोड करी जाएगी।